Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ कि मात्र 42 रुपीज का SHARE, बड़ा बैंक मैं इसको कहूँगा। सबसे इंपॉर्टेंट बात इस SHARE में खास बात यह है कि RAKESH JHUNJHUNWALA जी के पास 6 करोड़ के SHARES नहीं, 6 करोड़ SHARES यहाँ पे हैं। अब जरा लगा लीजिए हिसाब किताब, बयालीस रुपए का SHARE, चलिए 40 का भी अगर मान लें, 40 इंटू सिक्स अगर देखें, जबरदस्त भाई, आप कहोगे अरे वाह ये तो 250 करोड़ के आसपास का माल हो गया। देखिए हैं भाई SHARES तो हैं और बहुत पहले से हैं, और चालीस रुपये का, चालीस बयालीस रुपये के आसपास ये SHARE ट्रेड कर रहा है। और ऐसा नहीं कि छोटा SHARE है, मैं इसको कहूँगा ज़बरदस्त SHARE कहूँगा क्वालिटी वाइज, लेकिन अभी मार्केट में गिरावट है तो ये SHARE भी काफ़ी सस्ते में आया, अदरवाइज ये सत्तर अस्सी रुपये से ऊपर ही था, लेकिन इस बार जब गिरावट आई है तो इसमें भी पेन की सिचुएशन देखने को मिल रही है। और उससे भी इंपॉर्टेंट बात, PROFIT देखो, क्योंकि आज क्वार्टरली नतीजे आए हैं, PROFIT बिल्कुल देखना चाहिए, एनपीए कितना है वो देखना चाहिए, सारी चीज़ों पर बात करते हैं, फोकस करते हैं छोटे से वीडियो पर। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फिर आप बहुत सारी चीज़ें मिस कर रहे हो, तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। निफ्टी दो दिन तेज भागा, बिल्कुल डराने वाला डाटा, बिल्कुल जैसे ही लास्ट मंथ हुआ था अप्रैल में अट्ठाईस उनतीस तीस तारीख को या मार्च में पच्चीस छब्बीस तारीख को, सेम उसी तरीके से कल और आज में निफ्टी में चीज़ देखने को मिली। रिलायंस इंडस्ट्रीज बड़ी खबर, फेसबुक के बाद अब माइक्रोसॉफ्ट भी कूदा यहाँ पे दो बिलियन डॉलर की डील के लिए। और इस तरीके से देखिए, सुबह हमने मुथूट फाइनेंस की बात करी थी, कल हमने टाटा कंज्यूमर की बात करी थी, और American market, Indian market, global सारी चीज़ों की बात करते रहते हैं। तो भाई जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, अदरवाइज आप बहुत सारी चीज़ें मिस कर दोगे। उसके अलावा देख सकते हो आप कि किस तरीके से पूरी technical analysis की सीरीज आपके लिए बना रखी है। आप भी ज्वाइन कीजिए ज्वाइन बटन पर क्लिक करके, क्योंकि आप अपनी भी सोच बनानी जरूरी है कि किस तरीके से हम entry, exit, stop loss, tip पे डिपेंड नहीं करना है, खुद की सोच बनानी है। और ऐसा आपको बहुत कम लोग कहते होंगे भाई खुद की एनालिसिस करो, खुद की एनालिसिस करो, क्योंकि वो इंपॉर्टेंट होती है, वही काम आती है लॉन्ग रन में। तो वो चीज़ आपको पूरी technical analysis सीरीज में सिखाई गई है, तो ज्वाइन कर सकते हो इसको ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। अब हम लेके चलते हैं आपको इस स्टॉक की तरफ, जहां पे RAKESH JHUNJHUNWALA जी बड़े इन्वेस्टर हैं। अब आप कहोगे कौन सा SHARE है? SHARE का नाम फेडरल बैंक लिमिटेड। क्या है? फेडरल बैंक लिमिटेड। बड़ा SHARE जरूर है, एक बार फिर से देख लीजिए, बड़ा SHARE इन द सेंस देखिए काम के मामले में फेडरल बैंक 8000 करोड़ का market capitalisation, market capitalisation wise small cap share चालीस बयालीस का प्राइस था, आज 42 का प्राइस है इसका। सेल्स ग्रोथ 14% की, पी रेशियो देखिए हर चार रुपए पे आपको एक रुपए कमा के देता है। जरा देखिए कौन सा बैंक आपको चार रुपए पे एक रुपए कमा के दे रहा है। अगर बुक वैल्यू देखोगे तो 67 बुक वैल्यू से काफी नीचे ट्रेड कर रहा है, लेकिन 38-39% का प्रॉफिट ग्रोथ अल्टीमेट। अगर आप फंडामेंटल्स देखोगे तो आपको बहुत ही अच्छे लगेंगे, लेकिन मैं यहाँ कहूँगा पहले नतीजे देखो क्वार्टर फोर के, उसके बाद ही बाकी चीजें देखना। सबसे पहले चलते हैं RAKESH JHUNJHUNWALA जी के पास। RAKESH JHUNJHUNWALA जी के पास जैसे ही हम गए, हमने देखा कितने SHARES उनके पास हैं, तो हमें मिला RAKESH JHUNJHUNWALA जी के पास छह करोड़ तीन लाख इक्कीस हजार SHARES हैं, छह करोड़ यानी कि तीन परसेंट की होल्डिंग RAKESH JHUNJHUNWALA जी के पास है। अब करंट प्राइस 42 के हिसाब से आप हिसाब किताब लगा लीजिए और 6 करोड़ SHARES उनके पास है। बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही अच्छी बात है भाई। उसके अलावा देखिए ICICI Prudential, Fidelity investment, Vanguard emerging fund, DSP arbitrage fund, बहुत सारे फंड हाउसेस के INVESTMENT है। बट छः छः करोड़ SHARES RAKESH JHUNJHUNWALA जी को, क्योंकि इंडियन वॉरेन बफे कहा जाता है और इनको हर जो लोग हैं उनको फॉलो करते हैं ब्लाइंडली, तो इसीलिए मैं आपको ये डिटेल दिखा रहा हूँ। अब मैं आपको लेके चलता हूँ देखिए इस स्टॉक के आज के रिजल्ट की तरफ। आज जो रिजल्ट आया है वो और किस टाइम पे रिजल्ट आया सबसे पहले देखते हैं। ये रिजल्ट आया है ऑलमोस्ट पौने तीन, तीन बजे के आसपास रिजल्ट आया है, तो रिजल्ट के ऊपर फोकस करते हैं। जब भी रिजल्ट की बात बारी आती है तो मैं आपको डिटेल में बताने की कोशिश करता हूँ। कंसोलिडेटेड रिजल्ट है, सारे नंबर लाख में, मैं आपको करोड़ में कन्वर्ट करके इनको बताऊंगा। देखिए जरा ध्यान से देखें, छोटा SHARE जरूर है लेकिन फिर भी आपको फंडामेंटल्स के लिए रिजल्ट देखना जरूरी है। टोटल इनकम, सबसे पहले इंटरेस्ट कितना कमाया कंपनी ने, इंटरेस्ट कमाया 3544 करोड़ का, क्योंकि ये नंबर क्या है लाख में है, मैं आपको करोड़ में कन्वर्ट करके इनको बताता हूँ। देखिए, और पिछले साल के कंपैरिजन में इस बार का इंटरेस्ट बढ़ा है। पिछली बार 3100 करोड़ था, इस बार 3544 यानी कि 3544 करोड़ का, बहुत ही बढ़िया। ओवरऑल इंटरेस्ट की कमाई अगर आप देखते हो तो 11,635 करोड़ से बढ़ के 13,590 करोड़, यानी कि बढ़िया इंटरेस्ट कमाया भाई। उसके अलावा बहुत सारे देखिए टोटल इनकम पे फोकस करते हैं। सबसे पहले टोटल इनकम जो हुई है वो हुई है 4000, यहाँ पे मैं आपको बॉक्स ले लेता हूँ, आपको देखिए four thousand two hundred twenty, two hundred twenty two करोड़, जो कि पिछली बार थी थ्री थाउजेंड पैंतीस सौ करोड़। तो ये मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। देखिए 3500 करोड़ से बढ़ के 4222 करोड़, सीधे सीधे 700 करोड़ का जंप यहाँ पे टोटल इनकम में दिख रहा है। अच्छी बात है, पॉजिटिव बात है। और लास्ट ईयर के कंपैरिजन में बहुत ही बढ़िया जंप है। अगर लास्ट ईयर फाइनेंशियल ईयर के देखी जाए तो देखिए 12,970 करोड़ से बढ़ के 15,472 करोड़, तो ओवरऑल बढ़िया जंप मैं कहूँगा। पिछले साल पिछले फाइनेंशियल ईयर के कंपैरिजन में यहाँ पे अच्छी तेजी देखने को मिली है। लेकिन अब बात आती है टोटल जब इनकम इतनी है तो एक्सपेंसेस भी होते हैं, तो टोटल एक्सपेंडिचर को ज़रा ध्यान दीजिए। देखिए ये एक्सपेंसेस बढ़े हैं, ये एक्सपेंसेस 2700 करोड़ से बढ़ के 3200 करोड़ के आसपास गए, 500 करोड़ के आसपास एक्सपेंसेस बढ़े हैं। इवन आप पूरे फाइनेंशियल ईयर में भी देखोगे तो एक्सपेंसेस आपको देखने को मिलेंगे। फिर बहुत सारी प्रोविजंस, कंटिजेंसी वो भी प्लान कर रखी है कंपनी ने। तो ओवरऑल PROFIT में देखूं, देखिए बहुत सारी चीज़ें ये प्लान कर रखी है। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ये net profit for the period देखते हैं। नेट PROFIT यहाँ पे आप देख सकते हो कि किस तरीके से उन्होंने ऑपरेटिंग PROFIT दिखा रखा है, जो profit before provisioning and contingency, क्योंकि हर किसी ने प्लान कर रखा है इस टाइम पे। ये देख सकते हो आप प्रोविजंस कितने रखे हुए हैं, 577 करोड़ के, जो कि पिछले बार मात्र 180 करोड़ का था। इस बार देखिए हर किसी बैंक ने जो है प्रोविजंस रखे हुए हैं अच्छे खासे। तो ओवरऑल प्रॉफिटेबिलिटी पे अगर नज़र डालें तो कितना है, प्रॉफिटेबिलिटी पे नज़र डालें तो सीधे 302 करोड़ का PROFIT यहाँ पे देखने को मिल रहा है, जो कि पिछले साल था 391 करोड़ का। जरा ध्यान देखें, ध्यान दीजिए, 391 करोड़ से PROFIT गिरा है 302 करोड़। लेकिन मुझे लगता है कि ऐसे टाइम पे भी इतना PROFIT दिखाना काफ़ी अच्छी बात है, काफ़ी पॉजिटिव बात है। बट हाँ, ये है कि 90 करोड़ का गिरावट जरूर है PROFIT में। अब बात करते हैं यहाँ पे पिछले साल, पिछले साल यानी कि दिसंबर 2019 में कितना PROFIT हुआ था, 451 करोड़। लेकिन इस बार भाई PROFIT में गिरावट आप सीधे सीधे देख पा रहे हो। अगर पूरे फाइनेंशियल ईयर को देखें लास्ट और ये, क्योंकि ये फाइनल रिजल्ट है यहाँ पे देखिए, तो 1282 करोड़ से PROFIT बढ़ के 1552 करोड़ गया। मतलब ओवरऑल फाइनेंशियल ईयर में तो बढ़िया काम किया है, आप देख सकते हो। तो स्टॉक में कोई कमी नहीं है, लेकिन करंट में सिचुएशन ऐसी है कि आपको चीज़ें दिख रही है कि हाँ भाई बहुत ही पेन की सिचुएशन है। बात करते हैं एनपीए की। बैंकिंग की बात आती है तो एनपीए जरूर देखा कीजिए, बैंकिंग फाइनेंस में एनपीए जरूर देखा कीजिए। तो ग्रॉस एनपीए का परसेंटेज और नेट एनपीए का परसेंटेज देखते हैं किस तरीके से सुधरा है या कम हुआ है। 2.92 और इस बार कितना है 2.82, 1.49 और इस बार कितना 1.32। सोच रहे हो, ये पॉजिटिविटी है, this is the positivity in stock. और स्टॉक ने किस तरीके से रिएक्ट किया, क्योंकि मार्केट आवर्स में रिजल्ट आया था तो देखते हैं उसका रिएक्शन भी देखते हैं कि किस तरीके से। लेकिन मुझे एनपीए अच्छी बात लगी, यहाँ पे एनपीए में कमी देखने को मिली है, बट अगला क्वार्टर एनपीए वो आपको देखने को मिलेगा। और फेडरल बैंक जो है एक बड़ा बैंक है, जहाँ पे रेमिटेंस के अगर बात की जाए ना, जो पैसे बाहर से आते हैं और उसका चार्जेस अच्छा खासा फेडरल बैंक जो है उसमें मार्केट SHARE बहुत अच्छा खासा मार्केट SHARE है फेडरल बैंक का, 15-20% के आसपास का। तो जरा सोचिए। अब ये तो हमने डिटेल देख ली और आज के कारोबार और बात करते हैं सीधे टेक्निकल फ्रंट पे। सबसे पहले आज के कारोबार पे जाते हैं तो आज देखिए 42.45 का लास्ट प्राइस, 3.66% का जंप देखने को मिला और 21% की डिलीवरी भी देखने को मिली। लेकिन अब टेक्निकल पर जाके समझते हैं। टेक्निकल की जब भी बात आती है तो मैं आपको लेके जाता हूँ SHARE में पूरा एंड टू एंड, पूरा एंड टू एंड इसलिए लेके जाता हूँ ताकि आप तसल्ली से ढंग से समझे SHARE के टेक्निकल को। अब बार बार SHARE डाउन आता है और आप देख सकते हो इस बॉटम पॉइंट को देखिए, ये बॉटम पॉइंट देखिए आप, ये बॉटम पॉइंट देखिए, ये छोटे छोटे पॉइंट्स आपको देखने को मिल रहे होंगे। ये बॉटम बना है, लेकिन अभी की सिचुएशन पेन वाली आपको देखने को मिली। इन पॉइंट्स को देखिए, ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और फिर से जो हमारी एक्सपेक्टेशन थी वो SHARE यहाँ पे आ चुका है। अब आप कहोगे आपकी क्या एक्सपेक्टेशन थी, देखिए इस पॉइंट को हमें लग रहा था कि इस रेंज में ये आएगा, यहाँ पे सपोर्ट मिलेगा 40 से 50 की रेंज में, बट इससे डाउन अगर जाता है तो फिर अगली रेंज, ये रेंज आपके काम की है। देखिए ये रेंज काम की है। अब आप कहोगे यार आप कैसे कैसे कहते हो कि इस रेंज में आएगा। देखिए ये जो पॉइंट आपको दिख रहा होगा ये एक टाइम का नहीं, पहले ये रेजिस्टेंस का भी रेजिस्टेंस भी इसने यहाँ से लिया था। अब इन पॉइंट्स को देखिए जरा, मैं आपको एरो के साथ दिखाता हूँ। देखिए ये पॉइंट देखिए, ये पॉइंट देखिए, और इस टाइम भी इसी रेंज में आके रुका है। लेकिन अगर यहाँ से टूटता है लेवल आने वाले टाइम पे तो फिर ये रेंज आपकी 25-30 की रेंज में आ जाएगा, 25-30 की रेंज में, जहाँ पे पहले भी आया था। इस बार पेन की सिचुएशन कुछ ज़्यादा ही पेन था, 125 का इस स्टॉक का पीक है, देखिए 125 का। अभी रिसेंटली फिर 110 के आसपास का पीक बना है। Lower high lower low and then धड़ाम, देख सकते हो ये मंथली चार्ट है। और मंथली चार्ट में मेरा मानना है किसी भी स्टॉक में अगर आप इन्वेस्ट करते हो तो आप देखो करेक्शन रिजोल्यूशन, ये देखिए करेक्शन आया, करेक्शन का रिजोल्यूशन, एंट्री का मौका, करेक्शन आया, करेक्शन का रिजोल्यूशन, एंट्री का मौका। इस तरीके से आपको देखना समझना है, गिरते हुए शेयर की तरफ अट्रैक्ट नहीं हो जाना, सस्ते की तरफ अट्रैक्ट नहीं होना है, चीज़ों को समझना है, उसी के बाद इन्वेस्ट करना है। वीकली चार्ट पे देखिए पेन की सिचुएशन बरकरार है। अभी आपने देखा होगा कि बैंक के शेयर बहुत तेजी से ऊपर उठे हैं, तो देखिए छत्तीस रुपए से बयालीस रुपए तक ये भी गया है इस वीक में, लेकिन पेन की सिचुएशन बरकरार है। तो अगला पॉइंट जो इसका लो का हमने आपको दिखाया वो पॉइंट है आ, कितना, ऑलमोस्ट थर्टी फाइव थर्टी की रेंज का, आप देख सकते हो थर्टी सिक्स तक ऑलरेडी जा चुका है। यहाँ पे जब रिजल्ट आया और रिजल्ट आने के बाद कैसी खुशी की लहर थी कि 41 के लेवल से ये 43 के लेवल तक गया, फिर लास्ट में आते आते थोड़ा क्लोजिंग में डाउन जरूर आया, बट पॉजिटिविटी जरूर देखने को मिली रिजल्ट के बाद। बाइंग वॉल्यूम बढ़िया बाइंग हुई है यहाँ पे आप देख सकते हो। तो ये अपडेट था फेडरल बैंक के रिजल्ट के बारे में। 6 करोड़ शेयर जो है RAKESH JHUNJHUNWALA जी के पास है, वो भी मैंने आपको अपडेट किया। फिलहाल स्टॉक जो है 5 मिनट, 15 मिनट और 1 घंटे के टाइम फ्रेम पे पॉजिटिव बुलिश क्रॉस में पड़ा हुआ है और वीकली डेली सारा कुछ अभी नेगेटिव ही पड़ा हुआ है। वाइंड अप करता हूँ वीडियो को, वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं करते तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। Thank you, thank you for watching the video.